पूरे देश की जनता है बेहाल और BJP कह रही है नौ साल बेमिसाल। कहाँ गया दो करोड़ नौकरी? द्रौपदी मुर्मू जी से भी पूछना चाहूँगी एक महिला होने के नाते, इस तरह की बेइज्जती, इस तरह का अपमान क्यों सह रही है वो? सम्राट चौधरी दिवालियापन के शिकार हो गए हैं। उनको तो ऐसे भी जबरदस्ती का प्रदेश अध्यक्ष बना दिया है, को सिलबट्टे और बट्टे पे वो कहते हैं ना धनिया पत्ता की चटनी की तरह पिसा रहे हैं, तो उटपटांग बयानबाजी कर रहे हैं।
आरजेडी की प्रवक्ता सारिका पासवान हमारे साथ बातचीत करने के लिए है। BJP नौ साल पूरा करके बेमिसाल बता रही है और जनसंपर्क की बात कर रहे हैं। BJP नौ साल में जो कार्यकलाप है प्रधानमंत्री का, उसको लेकर 30 मई से 30 जून तक जनसंपर्क कर रही है। कैसे देख रही है मैम?
देखिए, पूरे देश की जनता है बेहाल और BJP कह रही है नौ साल बेमिसाल। ये है भारतीय जनता पार्टी की देन जो उन्होंने देश को दी है। देश के सारे संसाधनों को बेच दिया, रेल बेच दिया, भेल बेच दिया, तेल बेच दिया, लोग सड़कों पे आ गए, नौकरियां नहीं हैं लोगों के पास, महिलाएं बेहाल हैं, महिला खिलाड़ियाँ खिलाड़ी जो हैं लगातार प्रदर्शन कर रही हैं, भारतीय जनता पार्टी के सांसद और मंत्रियों के द्वारा उनको मोलेस्ट किया जा रहा है। ये है भारतीय जनता पार्टी की देन जो आज बेरोजगारी चरम सीमा पे है, महंगाई कमर तोड़ रही है लोगों की, फिर किस बात का बेमिसाल? आइए जनसंपर्क संपर्क कीजिए, तब तो जनता आपसे सवाल पूछेगी कि कहाँ गया दो करोड़ नौकरी जो कहा था आपने, कहाँ गया जो उन्नीस लाख नौकरियों का आपने वादा किया था, कहाँ गया जो बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिया था। अरे करिए जनसंपर्क, जनता इंतजार कर रही है आपका कि आए हमारे दरवाजे पे तो हम इनसे पूछें, तब क्या बोलेंगे ये जनता को।
लेकिन भाजपा कह रही है कि उस नौ साल के कामों को हम जनता को बताएंगे घर जा जाके, क्षेत्र में जा जाके।
अरे ऐसा ऐसा कैसा काम भारतीय जनता ने पार्टी ने कर दिया कि बताना पड़ रहा है? हाँ बताइए हमको, ऐसा कोई काम होता है क्या कि आपने कर दिया और दिखाई नहीं दे रहा है, अब आप जाके बताइएगा, माइक्रोस्कोप दीजिएगा उनको देखने के लिए, देखिए मेरे काम इतने सूक्ष्म है कि आपको माइक्रोस्कोप से देखना पड़ेगा, वो आपको खुली आंखों से नहीं दिखाई देगी। ऐसा होता है क्या? मतलब आपने बोका समझ रखा है लोगों को, बेवकूफ़ बनाने की मतलब हद है भाई, हद सीमा है। काम अगर किया होता भारतीय जनता पार्टी तो दिखाई दे रहा होता, काम जो किया है वो देश को दिखाई दे रहा है। दलितों, शोषितों, पिछड़ों और महिलाओं के साथ जिस तरीके से ये लगातार जो इनकी घृणित मानसिकता है वो दिखाई दे रही है। अरे देश की प्रथम महिला द्रौपदी मुर्मू जो देश की राष्ट्रपति महामहिम है, उनकी कैसे बेइज्जती ये लोग किया है इन्होंने, वो देख रहा है।
सवाल ये भी है कि जिस तरीके से लोकसभा संसद का जो उद्घाटन जो है आगामी 28 तारीख को देश के प्रधानमंत्री कर रहे हैं खुद, अब आप लोग विरोध कर रहे हैं, आखिर इस तरीके का विरोध और कह रहे हैं बाइकआउट करेंगे।
देखिए, वो माफ़ी वीर सावरकर भवन है, वो आरएसएस के संघ का भवन है, वो लोकतंत्र के हत्यारों का भवन है, वो संविधान को ना मानने वाले लोगों का हक है। ये उन लोगों का भवन है जो दलितों की अनदेखी करते हैं, आदिवासियों की अनदेखी करते हैं, महिलाओं की अनदेखी करते हैं। ये तमाम लोगों को हे दृष्टि से देखने वाले लोगों का भवन है। तो निश्चित रूप से समाजवादी विचारधारा और देश की उन्नति और तरक्की को, की कल्पना और सोच रखने वाले लोग तो निश्चित रूप से ऐसे सोच और ऐसे लोगों का बहिष्कार करेंगे। और समक्ष विपक्षी दलों ने, जिन्होंने ये प्रण लिया है कि 2024 में इस तरह से डिक्टेटरशिप की राजनीति करने वाले लोगों को सत्ता से निकाला है, वो तमाम लोगों ने उस संघ के भवन का बहिष्कार किया है, जो निश्चित रूप से होना चाहिए। और मैं आपके मार्फत भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में और उनके मंत्रिमंडल में और उनके पार्टी में जितने भी दलित, आदिवासी और महिलाएँ और शोषित लोग हैं, उनसे मैं आग्रह करना चाहूँगी, जगिए, जगने का वक्त आ गया है, वरना ये भारतीय जनता पार्टी जो है आपकी अस्मिता के साथ, आपके अधिकारों के साथ, आपके साथ इस तरह का व्यवहार करते रहेगा। अगर आप अभी भी नहीं जगे तो फिर कल को आपको पूछा जाएगा कि जब एक महामहिम आदिवासी समाज की एक महिला का बेइज्जती हो रहा था तब आप कहाँ थे? जब रामनाथ कोविंद जो कि एससी एससी समुदाय से आते थे, जब उनको संसद की जो नींव रखी गई थी तब उनको नहीं बुलाया गया था, उनका इतना अपमान किया गया, तब आप कहाँ थे? और आज मैं अपने महामहिम द्रौपदी मुर्मू जी से भी पूछना चाहूंगी, एक महिला होने के नाते, इस तरह की बेइज्जती, इस तरह का अपमान क्यों सह रही है वो? क्यों सह रही हैं? आप हमारी आइडियल हैं, आप देश की प्रथम महिला हैं, आप कितनी महिलाओं के लिए एक मार्गदर्शन के रूप में आपने वो विकसित किया है सोच, तो क्यों आप भारतीय जनता पार्टी के इस अपमान को सह रही हैं? आप उनका विरोध कीजिए, आप जवाब दीजिए, देश की पूरी महिला आपके साथ खड़ी हैं।
लेकिन सम्राट चौधरी इस पूरे मसले पे कह रहे हैं कि पहले नीतीश कुमार विधानसभा में जो शिलापट तुड़वा दे उसके बाद हम उनसे बात करेंगे, जो शिलापट का उद्घाटन करवाए थे कि वो तुड़वाएंगे तो हम उनसे बात करेंगे, उससे पहले हम बात ही नहीं करेंगे।
देखिए, सम्राट चौधरी दिवालियापन के शिकार हो गए हैं, समझे ना। उनको तो ऐसे भी जबरदस्ती का प्रदेश अध्यक्ष बना दिया है। हाँ, अब उनको सिलबट्टे और बट्टे पे वो कहते हैं ना धनिया पत्ता की चटनी की तरह पिसा रहे हैं, तो ऊटपटांग वो बयानबाजी कर रहे हैं। तो सम्राट चौधरी जी यूथ हैं, आज की डेट के नेता हैं, अपने जो है दिमाग को खोल के बात करो और इससे निरंकारी और अहंकारी ऐसे वक्तव्य को ना दे। वो वो देखें कि आज उनकी पार्टी में जो बैठे लोग हैं किस तरीके से देश में महिलाओं का और किस तरीके से दलित और पिछड़ों का शोषण कर रहे हैं, उसके खिलाफ वो आवाज़ उनको उठाना चाहिए। अरे कभी तो पार्टी से हट करके कुछ बोल बोल लिया कीजिए सम्राट चौधरी जी। काहे का मतलब इतना स्वार्थ की राजनीति किस बात की? आपके अब बाद में कहते हैं ना कि काले अक्षरों से लिखी जाएंगी इनके इतिहास, तो ये कारनामे भारतीय जनता पार्टी और उनसे जुड़े लोगों ने किया है कि निश्चित रूप से उनको इतिहास में जब दर्ज होगा काले अक्षरों में तो लोग कहेंगे कि ये काला शासन था जो भारतीय जनता पार्टी के युग में ये ये चीज़ें देश में हुई, संसाधन को बेच दिया गया और किस तरीके से महामहिम द्रौपदी मुर्मू, रामनाथ कोविंद और तमाम उनसे उनके जाति और समुदाय के लोगों का किस तरीके से अपमान किया गया।
तो ये हमारे साथ बातचीत कर रही थी आरजेडी के प्रवक्ता सारिका पासवान, जिन्होंने साफ तौर पे कहा जिस तरीके से संसद का उद्घाटन देश के प्रधानमंत्री कर रहे हैं, कहीं ना कहीं जो राष्ट्रपति हैं उनका अपमान हो रहा है और इस तरीके से आगे भी जो भाजपा लगातार अपमान करने की काम करती है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। सहयोगी शशि के साथ मैं अविनाश, ek news 24 पटना।